Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं A Far Cry From Africa। इस पोएम को लिखा है Derek Walcott ने, जो कि एक वेस्ट इंडियन राइटर थे। वालकॉट ने इस पोएम को 1962 में पब्लिश किया। इस पोएम का बैकग्राउंड ये है कि 1952 से 1960 के दरमियान अफ्रीका के अंदर माओ माओ अपराइजिंग हुई। मतलब ये कि केन्या में केनियंस ने गोरिल्ला वार लड़ी ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ अपनी इंडिपेंडेंस के लिए। तो ये पोएम भी उसी के बारे में है। नंबर टू पर जो स्पीकर हैं वो डबल आइडेंटिटी के साथ इस पोएम के अंदर ज़ाहिर हो रहे हैं। मतलब ये कि Derek Walcott जो हैं उनकी जो ग्रैंड मदर थी वो अफ्रीकन थी और ग्रैंडफादर जो थे वो ब्रिटिशर थे। तो उनकी डबल आइडेंटिटी है, वो अफ्रीकन भी थे और ब्रिटिशर यूरोपियन भी थे। तो जो स्पीकर है इस पोएम का वो भी डबल आइडेंटिटी के साथ है। मतलब ये कि उसकी कॉन्फ्लिक्टिंग आइडेंटिटी, वो अफ्रीकन्स के लिए बुरा भी फील कर रहा है लेकिन उसकी रगों में यूरोपियन खून भी दौड़ रहा है। तो उसे समझ नहीं आ रही कि वो किस साइड पर जाए, अफ्रीकन के लिए अपनी हमदर्दी जाहिर करे या फिर कॉलोनाइजर्स के लिए। तो दोनों साइड पर है, तो वो अपनी कॉन्फ्लिक्टिंग आइडेंटिटी के बारे में भी बात कर रहा है। तो ये पोएम दो इसके मेन आइडियाज़ हैं। एक तो माओ माओ अपराइजिंग कि किस तरह केनियंस ने जंग लड़ी ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़, और नंबर टू पर जो कॉन्फ्लिक्टिंग आइडेंटिटी है स्पीकर की वो। तो चलिए हम पोएम का टेक्स्ट पढ़ते हैं। A Far Cry From Africa. A wind is ruffling, एक हवा का झोंका हलचल मचा रहा है। द टॉनी पेल्ट, गंदमी रंग की खाल के ऊपर, ऑफ अफ्रीका, अफ्रीका की। हवा का एक झोंका अफ्रीका की गंदमी खाल के अंदर हलचल मचा रहा है। किकुयू, ये एक केन्या का ट्राइब है जिसे किकुयू कहा जाता है। क्विक एज फ्लाइज, वो इतने तेज़ हैं जैसे मक्खियां हों। बैटन अपॉन, वो पल रहे हैं। द ब्लड स्ट्रीम्स, किसके ऊपर? खून की धारों के ऊपर। ऑफ the वेल्ट, अफ्रीका के मैदानों में। किकुयू ट्राइब मक्खियों की तरह है जो कि अफ्रीका के मैदानों में खून की धारों के ऊपर पल रहा है। कॉर्पसेस, लाशें, आर स्कैटर्ड, वो फैली हुई हैं, बिखरी हुई हैं। थ्रू अ पैराडाइज, एक जन्नत के अंदर। इस जन्नत के अंदर लाशें बिखरी हुई हैं। ओनली द वर्म, सिर्फ वो कीड़े, कर्नल ऑफ कैरियन, जो कि इन लाशों के, इन मुर्दारों के कर्नल हैं, क्राइज, वो चीखते हैं। वेस्ट नो कंपैशन, कि ज़ाया ना करो अपनी हमदर्दियाँ, ऑन these separate dead, इन अलहदा पड़ी लाशों के ऊपर। स्टैटिस्टिक्स जस्टिफाई, कि अदाद शुमार साबित कर देता है। एंड स्कॉलर्स सीज, और आलिम लिख देते हैं, द सेलिएंट्स, नुमायां चीज़ों को, ऑफ कॉलोनियल पॉलिसी, जो कॉलोनियल पॉलिसी के नुमायां चीज़ें होती हैं उनके बारे में।
What is that to the white child, इससे क्या फ़र्क पड़ता है उस सफ़ेद बच्चे को, हैक्ड जिसे काटा गया है, इन बेड उसके बिस्तर में। टू सैवेजेस, और क्या फ़र्क पड़ता है उन वहशियों को, एक्सपेंडेबल एज जूस, जिन्हें जूस मान लिया जाता है। अब यहाँ पर राइटर क्या कहना चाह रहा है कि जब कॉलोनियल पावर, उसका जो इम्पैक्ट था अफ्रीका के ऊपर, जब कॉलोनियलिज्म आई और उसने कब्ज़ा कर लिया अफ्रीका के ऊपर, तो वहाँ पर जो ट्राइब्स थे उन्होंने अपने आप को डिफेंड करने के लिए, अपने आप को आज़ाद करवाने के लिए वहाँ पर जंग शुरू कर दी। उसे माओ माओ मूवमेंट कहा जाता है। तो जब जंग छिड़ी तो एक दूसरे के आमने सामने आए तो लोग मरना शुरू हो गए। तो यहाँ पर मेनली क्या कहा जा रहा है कि जो कॉलोनियल रूल था वो और जो अफ्रीका के लोग थे वो, वो आमने सामने आए और उन्होंने एक दूसरे को मारा और एक दूसरे के साथ खून खराबा किया, बुरा किया। तो राइटर यहाँ पर ये डिफेंड कर रहा है कि अफ्रीका के लोग, उन्होंने भी अपने आप को डिफेंड करने की कोशिश की और जो कॉलोनियल लोग थे उन्होंने भी उनको उस डिफेंस को नेगेटिव लिया और फिर उनके खिलाफ खड़े हो गए। थ्रेश्ड आउट बाय बीटर्स, मारा गया पीटने वालों से। द लॉन्ग और फिर लंबे, रशेस हलचल ब्रेक टूटी और फिर लंबी हलचल ख़त्म हुई। इन अ वाइट डस्ट एक सफ़ेद धूल के अंदर, ऑफ इबिसिस परिंदों की, होस क्राइज जिनकी चीखें हैव व्हील्ड फैल गईं, चक्कर लगाने लगी। सिंस सिविलाइजेशंस डॉन जब से माशरे का आगाज़ हुआ है। मतलब ये कि किसान जब अपने घास है उसको छेड़ता है तो उसके अंदर बैठे परिंदे जो हैं आसमान में उड़ने लगते हैं और उनकी चीखें गूंज जाती हैं। जब से दुनिया बनी है तब से ऐसा ही हो रहा है। फ्रॉम द पार्च्ड रिवर, उस खुश्क दरिया के अंदर से, और बीस्ट टीमिंग प्लेन, या उन मैदानों से जो जानवरों से भरे हों। बीस्ट कहते हैं वहशी को और टीमिंग कहते हैं ज़रखेज़ करना, मतलब वो मैदान जो वहशियों से भरे हों। द वायलेंस और तशद्दुद ऑफ बीस्ट, उन वहशियों का, जानवरों का, ऑन बीस्ट जानवरों पर, इज़ रेड माना जाता है, एज नेचुरल लॉ कि ये एक कुदरत का कानून है। मतलब जब जानवर दूसरे जानवर को मारता है तो उसे कुदरत का कानून समझा जाता है। बट अपराइट मैन, सीधा खड़ा आदमी, सीक्स हिज डिविनिटी, अपनी खुदाई को हासिल करता है, बाय इन्फ्लिक्टिंग, किस तरह से, पहुंचा कर पेन, दर्द को। सीधा खड़ा आदमी दूसरों को दर्द पहुंचाकर अपनी खुदाई का दावा करता है। इंसान और जानवर में क्या फ़र्क है कि इंसान जो है वो दो पैरों पर है और जो जानवर है वो चार पैरों पर, लेकिन दोनों ही अपनी पावर को दूसरों को दर्द देकर जाहिर करते हैं।
Delirious as these worried beasts, और वो बेकाबू हैं एज these worried, जैसे ये परेशान बीस्ट्स जानवर या वहशी। His wars, और इंसान की जो जंगें हैं, डांस, वो उसमें रक्स करते हैं टू द टाइटेंड, बंधे हुए या सख्त, कारकस, लाशों से, ऑफ अ ड्रम, एक ड्रम के अंदर। मतलब ये कि इंसान जो है अपनी खुदाई का दावा करता है, लोगों पर जुल्म करता है और फिर उसकी खुशी कैसे मनाता है, उन लाशों के ड्रम बनाकर उनको बजाता है और उन पर रक्स करता है। जब इंसान लोगों को मारता है, उन लाशों का ड्रम बनाता है और फिर उस पर रक्स करता है। वाइल ही कॉल्स करेज, वो क्या करता है, करेज को, हिम्मत को बुलाता है। स्टिल दैट नेटिव, उन मकामी ड्रेड, खौफ को, मतलब मकामी लोगों को खौफ दिलवाकर वो उसे हिम्मत का नाम देता है। ऑफ द वाइट पीस, सफ़ेद लोगों के अमन को, कॉन्ट्रैक्टेड, मुआहिदा करके, बाय द डेड, उन मरे हुए लोगों से। मतलब ये कि वो लोगों को मार कर जो वहाँ पर अमन लेकर आता है, अपनी खुदाई का दावा करता है, उसे वो पीस कहता है। मतलब जो वाइट हैं, जो कॉलोनियलिस्ट हैं, वो उसे पीस कहते हैं, अमन कहते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने गरीब लोग जो हैं, जो अफ्रीकन हैं, जो ट्राइब्स हैं, उनको मारा और फिर उसके बदले में रक्स किया, अपनी खुदाई का दावा किया। लेकिन वो इसको नाम किस चीज़ का देते हैं? पीस का, अमन का। अगेन, दोबारा, ब्रूटिश, हैवानी नेसेसिटी, ज़रूरत, वाइप्स इट्स हैंड्स, अपने हाथों को साफ करती है, अपॉन द नैपकिन, उस रुमाल के साथ, ऑफ अ डर्टी कॉज, जिसके पीछे कोई गंदा सबब हो। मतलब ये कि जो कॉलोनियलिस्ट हैं वो लोगों को मारते हैं, उनका खून बहाते हैं और फिर ऐसे करते हैं, साबित करते हैं कि ये ज़रूरत थी। ये ऐसे ही है जैसे कोई इंसान अपने खून लगे हाथों को किसी गंदे रुमाल के साथ साफ कर ले। कॉलोनियलिस्ट भी यही करते हैं, लोगों को मारते हैं और फिर उसे ज़रूरत का नाम दे देते हैं। अगेन, दोबारा, अ वेस्ट, एक ज़ाया है, ज़िया है, ऑफ आवर कंपैशन, हमारी हमदर्दी का, एज विद स्पेन, जैसा कि स्पेन की सिविल वार के साथ हम हमदर्दियाँ दिखा रहे हों। The gorilla wrestles with the super human, ये ऐसे ही है जैसे कोई बंदर जो है वो किसी सुपर ह्यूमन के साथ जंग लड़ रहा हो या लड़ाई कर रहा हो। आई, मैं, हु एम पॉइजन, जिसके अंदर जहर भर दिया गया है, with the blood of both, दोनों के खून के साथ। मतलब मैं वो जिसके अंदर अफ्रीकन्स का भी खून है और यूरोपियंस का भी। वेयर शैल आई टर्न, मैं कहाँ जाऊँ। डिवाइडेड टू द वेन, मेरी रगों को तकसीम कर दिया गया है।
आई हु हैव कर्स्ड, मैं हूँ जिस पर लानत पड़ गई है, मतलब मैं, मेरे रगों के अंदर अफ्रीकन खून भी है और यूरोपियन खून भी है, तो मैं कहाँ जाऊँ? राइटर ये खुद से सवाल कर रहा है। The drunken officer of British rule, एक शराबी अफसर की तरह, ऑफ ब्रिटिश रूल जो बरतानवी कानूनदान है। How choose between this Africa, कैसे चुनूँ मैं अफ्रीका के दरमियान, and the English tongue I love, और वो इंग्लिश अंग्रेज़ी ज़बान जिससे मुझे मोहब्बत है। बिट्रे देम बोथ, या मैं दोनों को धोखा दे दूँ, और give back what they give, और वापस कर दूँ जो उन्होंने मुझे दिया। How can I face such slaughter, कैसे सामना करूँ मैं इस कत्ले-आम का। एंड बी कूल, और पुरसकून रहूँ, पुरअमन रहूँ। How can I turn from Africa, कैसे मैं मुंह मोड़ लूँ अफ्रीका से, एंड लिव, और ज़िंदगी गुजारूँ। मतलब राइटर ये कह रहा है कि जो कॉलोनियलिस्ट हैं उन्होंने अफ्रीका पर जुल्म किया, लेकिन उस जुल्म को एक ज़रूरत का नाम दे दिया। और राइटर यहाँ पर कंफ्यूज भी है कि वो अपनी डबल आइडेंटिटी के साथ क्या करे। वो अफ्रीकन भी है और यूरोपियन भी, वो अफ्रीकन्स का साथ दे या ब्रिटिशर्स का। तो वो अपनी डबल आइडेंटिटी की वजह से परेशान है और उसको समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे, वो ब्रिटिशर्स के बारे में बात करे या फिर अफ्रीकन्स के बारे में। तो मेनली ये पोएम वायलेंस इन केन्या के बारे में है और कॉन्फ्लिक्टिंग आइडेंटिटी के बारे में। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।